अक्षरा के जीवन में एक नहीं, दो नहीं, तीन बार प्यार ने दस्तक दी, लेकिन प्यार के मामले में अक्षरा हर बार नाकामयाब रही, क्योंकि शायद अक्षरा के नसीब में उनका प्यार लिखा ही नहीं था। उनका पहला प्यार कोई और नहीं, उनके पहले फिल्म के हीरो RAVI KISHAN थे, जहां RAVI KISHAN और अक्षरा का प्यार लुका छुपी वाला था। किसी को पता चला और किसी के कानों कान खबर भी नहीं हुई कि रवि और अक्षरा एक दूसरे के प्यार में हैं। फिल्मी सेट से शुरू हुई ये प्रेम कहानी फिल्मी सेट पर ही खत्म हो गई, क्योंकि अक्षरा को ये भली भांति पता था कि रवि शादीशुदा है और वो कभी भी अपनी पत्नी को छोड़ उन्हें नहीं अपनाएंगे। इसलिए समझदारी दिखाते हुए अक्षरा ने इस रिश्ते से अपने आप को ही अलग कर लिया। फिर उनके जीवन में आए KHESARI LAL YADAV. अक्षरा और खेसारी की मोहब्बत फिल्मी सेट से भले ही शुरू हुई हो, लेकिन ये किसी की नजर से छुपी नहीं रही। खेसारी और अक्षरा का प्यार इस कदर परवान चढ़ा कि दोनों एक दूसरे के साथ साए की तरह रहने लगे। इन दोनों के बीच तब तक सब कुछ ठीक चला जब तक अक्षरा को ये नहीं पता चला कि खेसारी पहले से ही शादीशुदा है। जैसे ही अक्षरा को खेसारी की सच्चाई पता चली, अक्षरा खेसारी से दूरियां बनाने लगी और इसी दूरी के बनाने के चक्कर में वो PAWAN के नजदीक आ गई और उन्होंने PAWAN का दामन थाम लिया। प्यार में दो बार धोखा खाने के बाद अक्षरा को PAWAN में उम्मीदें नजर आने लगी थी, लेकिन प्यार में अक्षरा की किस्मत फिर उन्हें धोखा देने के लिए तैयार थी। जिस PAWAN के पीछे अक्षरा ने अपने आप को त्याग दिया, उस PAWAN सिंह ने भी उन्हें जोर का झटका धीरे से दिया। जब PAWAN और अक्षरा का रिश्ता सबसे मजबूत माना जा रहा था और ये कहा जा रहा था कि अब उन्हें एक होने से कोई नहीं रोक सकता, उसी वक्त PAWAN ने ज्योति सिंह से शादी कर ली और अक्षरा के साथ साथ अक्षरा के फैन और PAWAN के फैन हतप्रत रह गए PAWAN के इस डिसीजन से। PAWAN सिंह ने जब ज्योति सिंह से शादी की, अक्षरा के पैरों तले जमीन निकल गई। लेकिन उससे बुरा तो तब हुआ जब PAWAN ने शादी के बाद अक्षरा से हर रिश्ता तोड़ लिया, यहाँ तक कि अपने दोस्ती का भी। ये वही दोस्ती का रिश्ता है जिसका अक्षरा सबसे ज्यादा दमखम भरती थी।
और आज अक्षरा अपनी जिंदगी समेटने में लगी हैं और अपने जीवन की एक नई शुरुआत करने में जुटी है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें।